Hello everyone, welcome on biology village. Guys, आज हम बात करेंगे इम्यूनोलो इम्यूनोग्लोबिन्स के एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स मीनिंग हम इनके फंक्शनल एट्रीब्यूट्स के बारे में बात करेंगे और हम केवल इतना सा डिस्कस करेंगे कि जो इम्यूनोग्लोबिन्स के बारे में एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं उनमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है। जैसे कि IMMUNOGOBIN A, जी, एम जो बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट है, इसके बाद डी और ई, इनके फंक्शंस क्या हैं, स्पेसिफिक इनके जो दो चार फंक्शन हैं जो बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक हैं उनमें कन्फ्यूजन ना हो, और इनके जो मॉलिक्यूलर वेट या जो भी बातें आती हैं वो सब इन्हीं से आती है कि कौन सी लार्जेस्ट है, कौन सी स्मॉलेस्ट है, इस फंक्शन में कौन सी एंटीबॉडी या इम्यूनोग्लोबिन यूज होती है, उस तरीके से बात करेंगे। इसलिए हमने कोई भी पिक्चर नहीं बोला, सिंपल सा डिस्क्रिप्शन है जो बहुत ही बेसिक, बस एग्जामिनेशन में आता क्या है हमने उस पर बात करनी है। तो देखिए इम्यूनोग्लोबिन सिंपली क्या एंटीबॉडी होती है, और एक अगर इनकी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की बात करें तो ये दो हैवी चेन और दो लाइट चेन, मतलब एच टू एल टू के फॉर्म में इन्हें हम रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, एक जो चैन होती है वो एक पॉलीपेप्टाइड को रिप्रेजेंट करती है, तो फोर पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं और दोनों दो हैवी चेन्स और दो लाइट चेन, इस तरीके से ना। और वो आपस में ज्वाइन कैसे होती है, सल्फाइड बाइंड, डाइसल्फाइड बाइंड, मतलब जिन्हें हम सल्फाइड बाइंड भी बोल सकते हैं। इसके अलावा अगर प्रोडक्शन की बात करें तो जो बी लिम्फोसाइट्स होती हैं वो इन रिस्पांस टू एंटीजन, जो प्रोटीन हो सकती है, कुछ भी बाहरी सबस्टेंस प्रोटीन मेनली, उनके रिस्पांस में बी लिम्फोसाइट जो होती हैं वो आपका इम्यूनोग्लोबिन से एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करती हैं। और नॉर्मली एंटीबॉडी की जो शेप होती है वो बाई शेप होती है, जैसे हम इस तरीके से स्ट्रक्चर बनाते हैं लाइक that, ये आपकी फोर चेन, दो हैवी और दो लाइट चेन। अब इसके बाद इसमें कुछ स्पेसिफिक रीजन होते हैं जो एंटीबाइंडिंग साइट कहलाते हैं, जैसे कि वेरिएबल रीजन्स होते हैं, सी डी आर्स उन्हें बोलते हैं, और ये दोनों मतलब हैवी और लाइट चेन पे प्रेजेंट होते हैं। तो अब सबसे पहले हम देखते हैं कि जो IMMUNOGOBIN A, अब हमने इन्हें अल्फ़ाबेटिकली अरेंज किया है, हमने इंपॉर्टेंस नहीं देखी कौन सी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, हमने इन्हें अल्फ़ाबेटिकली अरेंज किया है। जो आपकी फाइव टाइप है तो उसमें सबसे पहले IgA आएगा, उसके बाद आपका IgG और फिर उसके बाद एम टर्मिनोलॉजिकल, क्योंकि ये हमने क्यों अल्फ़ाबेटिकली बताया, क्योंकि इनकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है। उसके बाद डी और ई भी आती हैं इनसे पहले, मगर इनकी इंपॉर्टेंस लेस है, इनका अमाउंट कम है, और इनकी डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न पर अगर हम बात करें तो ये कुछ लोगों में पाई जाती हैं, कुछ में नहीं पाई जाती हैं, जैसे केवल वर्टिब्रेट में पाया जाना, इस तरीके से। सबसे जो इंपॉर्टेंट हैं वो आपकी ए, जी और एम। सबसे पहले हम इन पर बात करेंगे और सबसे पहले इसमें आता है गाइज ए। तो देखिए ए के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो एंटीबॉडी ए होती है या IMMUNOGOBIN A, उसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये सिक्रेटरी एंटीबॉडी, सिक्रेटरी का मतलब कि IgA सिंपल एक टर्मिनोलॉजी बोली जाती है, और इसका जो सिक्रेटरी मतलब तो इसे हम बोलते हैं सिक्रेटरी IgA। इसका मतलब हुआ कि इसमें एक अलग से पॉलीपेप्टाइड चेन अटैच होती है, ठीक है, उसे इसलिए हम बोला जाता है सिक्रेटरी IgA। दूसरा इंपॉर्टेंट बात इसके बारे में है कि ये प्रीडोमिनेंट क्लास ऑफ एंटीबॉडी। अब प्रीडोमिनेंट कहाँ पे, केवल कहाँ पे, ओनली एक्सटर्नल सिक्रीशन में प्रीडोमिनेंट क्लास है। अब एक्सटर्नल सिक्रीशन का जैसे कि ब्रेस्ट मिल्क फीमेल में हमारे यहाँ, और कोलेस्ट्रम जिसे बोलते हैं, mucus, saliva, sebum, oily secretions जो हमारे आंसू होते हैं, टीयर्स, या हमारे जो बॉडी फ्लूइड्स। इसके अलावा जो ऑल इंट्रो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिक्रीशंस और ब्रोंकियल मतलब जो हमारे लंग्स वाला और डाइजेस्टिव सिक्रीशन में भी ये एंटीबॉडी होती है। सच दूसरा इंपॉर्टेंट बात है गाइस, इसके बारे में जो कन्फ्यूजन था थोड़ा सा कि जब, अ, कोई प्राइमरी रिस्पॉन्स के साथ मतलब कोई एंटीजन हमारी बॉडी में एंट्री करती है तो सबसे पहले IgA बनता है। तो इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। देखिए इन्फेक्शन कौन सा वाला है, ये इंपॉर्टेंट है कि वायरल है बैक्टीरियल है, या आपको बता दें इसका सबसे अच्छा जो पॉइंट है कि जो हमारी बॉडी में सबसे पहले जो एंट्री होती है पैथोजन की वो म्यूकस मेम्ब्रेन पे होती है, ठीक है, म्यूकस मेम्ब्रेन को, और ये सिक्रेटरी प्रोटीन के फॉर्म में होती है और ये म्यूकस मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होती है। कहने का मतलब है कि सबसे जो टारगेट पॉइंट होता है जिसके थ्रू पैथोजन एंटर करते हैं वो होती है म्यूकस मेम्ब्रेन, और म्यूकस मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होती है आपकी IgA. इसलिए अच्छा यहाँ पे कन्फ्यूजन होता है जो IgA और Ig M के बारे में। तो देखिए यहाँ पे Ig M जो है काफ़ी इससे इंपॉर्टेंट ज़्यादा है। कैसे करके, First immunoglobulin class produced in primary response to an antigen वो आपका Ig M होता है। हमने इसे क्यों लिखा, क्योंकि कन्फ्यूजन दूर हो जाए। देखिए वायरल इन्फेक्शन अगर है तब तो स्पेशली हम कह सकते हैं IgA, बाकी जो जनरल है, जनरल क्वेश्चन आए कि पहला क्लास जो प्राइमरी रिस्पॉन्स में डेवलप होता है तो वो Ig M होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि जो न्यू नाइट्स होते हैं, मतलब जो न्यूली बॉर्न चाइल्ड होता है उसमें अपनी मदर से तो उसे जी मिलती है, इम्यूनोग्लोबिन जी मिलती है, मगर वो अपने आप में, अपने सेल्स में, अपने बिहाफ पे जो पहले एंटीबॉडी सिक्रीट करता है वो भी Ig M होता है, ये ध्यान रखना है। तो आपको कहने का मतलब दो इंपॉर्टेंट बात मैंने IgA के सेक्शन में Ig M के बारे में इसलिए बताए हैं, कन्फ्यूजन दूर हो जाए, जिससे कि IgA, ए का मतलब होता है ना कि अल्फ़ाबेटिकली ए, ए का इंपॉर्टेंस केवल इतना है कि एक्सटर्नल सिक्रीशन में ध्यान रखना है आपको, और ये सिक्रेटरी प्रोटीन की फॉर्म में होती है, ठीक है, और बाकी जो है इसकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एम। अब आगे एक और पॉइंट देख लेते हैं, It serve effector function at mucous membrane. बस जब म्यूकस मेम्ब्रेन का नाम आता है तब इसका फंक्शन बहुत इफेक्टिव हो जाता है। वजह क्या है कि जो मोस्ट ऑफ द पैथोजेंस हैं वो म्यूकस मेम्ब्रेन के थ्रू ही हमारी बॉडी में एंट्री करते हैं। अच्छा, उसके बाद इट इज़ पॉलीमेरिक. पॉलीमेरिक का मतलब होता है इसका कोई स्पेसिफिक वो नहीं होता। जैसे हम Ig M के बारे में बात करते हैं वो पेंटामर होती है, ठीक है, यहाँ पर ऐसी कंडीशन नहीं है। ये मोस्टली जो डायमर के फॉर्म में प्रेजेंट होती है, मगर इसका टेट्रामर भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये पॉलीमेरिक होती है। और सिक्रेटरी IgA मतलब can cross link large antigen with multiple epitopes, ठीक है, मतलब ये बहुत सारे जो एंटीजन आएगी उसके मल्टीपल एपिटोम से बाइंड करने की कैपेबिलिटी रखती है। इस प्रकार से inhibit bacterial and viral infection, ये भी मतलब म्यूकस मेम्ब्रेन के थ्रू जो आएगा उसके लिए ये सबसे पहले रिस्पॉन्स करेगी। बट इन जनरल अगर बात करी जाए कि कोई भी मतलब प्राइमरी रिस्पॉन्स, तो आपका आंसर Ig M होगा, ना कि ए। ये आपको ध्यान रखना, इसमें कन्फ्यूजन होता है। दूसरा इसका कोई ये मोस्टली जो है डायमर के फॉर्म में प्रेजेंट होती है, जैसे कि एम जो होती है वो पेंटामर होती है, ठीक है, और ये डायमर होती है, मगर इसका टेट्रामर भी पाया जाता है।
अच्छा, दूसरा बात है कि प्रेजेंट कहाँ होती है, जो आपकी मैच्योर, अ, अनप्राइम्ड बी सेल होती है उनकी सरफेस पे प्रेजेंट होती है, इमेच्योर अनप्राइम्ड बी सेल। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात, सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट बात सेकंड है इसके बारे में कि सबसे ज़्यादा डेली सिक्रीशन जो होता है वो ए का होता है। इसलिए सपोज कर लो ए का मतलब बस यही है, ए मतलब सबसे पहले या सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो डेली सिक्रीशन में 80% जो होती है वो आपकी IgA होती है, ठीक है। अच्छा, boost up our immune system by mucus membrane के थ्रू हमारे बॉडी को ये बूस्टअप करती है इम्यून सिस्टम को, ठीक है। ये इसका सबसे पहला सिक्रीशन आपने देख लिया कि ये आपकी जो है एक्सटर्नल सिक्रीशन और आपका डेली सबसे ज़्यादा सिक्रीट होती है, ठीक है। क्योंकि अधिकतर आपने देखा होगा पसीना आता है जो हमें, स्वेट, टीयर, सीबम, ये सब क्या है, ये ज़्यादातर बॉडी में होते हैं, तो इसलिए कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा पर डे सिक्रीशन में सबसे ज़्यादा अमाउंट इसी का होता है, क्योंकि एक्सटर्नल सिक्रीशन सबसे ज़्यादा सिक्रीट होते हैं। और म्यूकस मेम्ब्रेन के थ्रू जो एंट्री होती है पैथोजन की, या म्यूकस मेम्ब्रेन के थ्रू हमारी बॉडी को ये बूस्टअप करती है, ठीक है। इतना इसका फंक्शन ध्यान रखें, दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अब देखते हैं IgG. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट इसके बारे में क्या होता है, IMMUNOGLOBULIN जी के बारे में, ये मोस्ट कॉमन टाइप क्यों है? देखिए कॉमन टाइप इसलिए है क्योंकि जब बच्चा पैदा होता है, सिंपली एक बिल्कुल न्यूली बॉर्न चाइल्ड होता है, तो ये उसकी बॉडी में मदर से आ जाती है, ठीक है, इसलिए इसे कॉमन बना दिया। बच्चा अपने आप से सिंथेसाइज तो सबसे पहले एम करता है, ठीक है, अपने बिहाफ पे वो एम बनाता है, मगर उसे मदर से एज ए गिफ्ट मिलती है थ्रू प्लेसेंटा। इसका मतलब ये क्रॉस करती है प्लेसेंटा को, इसकी ये क्वालिटी ये बहुत पूछी जाती है एग्जाम में। दूसरा इंपॉर्टेंट इसकी क्वालिटी ये कि जैसे हमने एक्सटर्नल सिक्रीशन की बात करी थी ए में, एकदम हम जी पे आ गए, क्यों? क्योंकि ये इंटरनल सिक्रीशन में बात करते हैं, ठीक है। और most abundant isotype in serum, serum में सबसे ज़्यादा प्रेजेंट यही होती है, ठीक है। वो डेली सिक्रीशन की बात कर रहे थे, ये आपकी इंटरनल सिक्रीशन में ज़्यादा होती है, ठीक है। अच्छा, दूसरा पॉइंट है कॉमन टाइप, क्योंकि ये शुरू से मतलब बच्चा अपने आप से नहीं बना पाता, उससे पहले से मदर के थ्रू गिफ्ट मिल जाती है, इसलिए हमने कॉमन टर्मिनोलॉजी यूज करी है इन ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है। और मैक्सिमम यूज होने वाली, मैक्सिमम क्या भाई, देखो चाइल्ड फॉर्मेशन हुआ और मतलब चाइल्ड ने अपने बिहाफ पे अपनी मदर से गिफ्ट में जो मिली तो उससे मतलब, अ, अपने को स्ट्रांग बनाना शुरू कर दिया, तो मैक्सिमम यूज इसी का होता है, क्योंकि हम अपने से बनाने से पहले इस एंटीबॉडी का यूज करना शुरू कर देते हैं। हमारा एग्जिस्टेंस जब अपने आप में सेल्फ में बनाता है तो एम बनाता है, मगर मदर से हमें कौन सी मिलती है, जी, तो हम इसे कहते हैं मैक्सिमली यूज्ड और कॉमन टाइप। जो कॉमन होते हैं वही मैक्सिमम यूज होता है। अच्छा, इसकी इंपॉर्टेंट एक और भी है कि it has long lasting effect, इसका इफेक्ट बहुत देर तक रहता है। क्यों? इसका देखिए इंपॉर्टेंट ये है, नेचर एक इस तरीके का सिस्टम है कि मदर से आपके फीटस को मिलती है, तो इसका मतलब क्या है, काफ़ी टाइम तक बच्चा इस कंडीशन में नहीं होता कि वो अपना बना पाए, अपनी तो बनाएगा तो एम बनाता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो IgG होती है बहुत लॉन्ग टाइम तक अपना इफेक्ट रखती है, मतलब जो न्यूली बॉर्न चाइल्ड को जो स्ट्रॉन्ग है, जो इम्यून इम्यूनिटी होती है वो मदर से गिफ्ट मिलती है, तो इसलिए क्योंकि ये लॉन्ग लास्टिंग पॉइंट। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये इनकम्प्लीट एंटीबॉडी कहलाती है, क्योंकि ये जो होती है एग्लूटिनेशन टाइप की जो प्रोसेस होती है उसे करने में असक्षम होती है, मतलब अनेबल होती है, ठीक है। तो एक बात इसके बारे में और देख लेते हैं, ये जो है particularly important for clearing antigen by various mechanism. इसके पास बहुत सारे जो एंटीजन होते हैं उन्हें किल करने के लिए बहुत सारी मैकेनिज्म होती हैं। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट है बी सेल एक्टिवेशन, जो इम्यूनोग्लोबिन डी भी करती है, उसके साथ मिलकर ये, अ, बी सेल एक्टिवेशन में भी पार्टिसिपेट करती है। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं इसके बारे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो बातें बन रही हैं कि क्रॉस द प्लेसेंटा, बच्चे को मिलने वाली मदर से जो एंटीबॉडी है उसका आंसर ये हो गया। दूसरा maximally used and common type और इंटरनल सिक्रीशन में सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। जैसे आपने देखा था IgA एक्सटर्नल में थी, तो जी वाली कहाँ पे, इंटरनल में है। अब हम ब-, बात कर लेते हैं, मुझे लगता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट IgM. कैसे करके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैंने क्यों कहा, देखिए इसके बारे में जो भी बात है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और क्लियर कट है। सबसे पुरानी, क्योंकि पुरानी ने क्या बोला कि जब हम पैदा होते हैं और हम अपने भी आप पे जो पहली एंटीबॉडी बनाते हैं वो आपकी IgM होती है, इसलिए हमारे सबसे पुरानी एंटीबॉडी कौन सी होगी, एम। भाई जी ए वा, जो वो जी एंटीबॉडी है वो तो हमें मदर से मिली, वो हमारी थोड़ी नहीं, तो, तो हमारी अपनी सबसे ओल्डेस्ट है वो कौन सी है, वो एम है। दूसरा, इसका अगर हम साइज़ देखेंगे लार्जेस्ट, ये हम आगे डिस्कस करेंगे, अभी करेंगे, ये लार्जेस्ट होती है। अच्छा, फर्स्ट जनरेटेड, देखिए फर्स्ट जनरेटेड हम अपने आप से जो करते हैं पहली अपनी, तो वो एम है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। अच्छा, इसके बाद एंटीबॉडी के तीन फंक्शन होते हैं जिन्हें हमने आपने बताया था, ऑप्सोनाइजेशन, कंप्लीमेंट एक्टिवेशन और IgD। तो उसमें दूसरा वाला फंक्शन है कंप्लीमेंट एक्टिवेशन, ये करती है एम, किसके साथ मिलके, जी के साथ, ये ध्यान रखना है। अच्छा, गुड एग्लूटिनाइजेटिंग एजेंट मतलब एंटीबॉडी को बहुत जल्दी ये पकड़ के कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करने में सक्षम होती है एम, ठीक है। अच्छा, दूसरी जितनी भी एंटीबॉडी है उनसे ज़्यादा इफेक्टिव होती है, ये भी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि हमने सबसे पहले अपनी, अपने आप में सबसे पहले बनाई, इसका मतलब ये है कि मोर इफेक्टिव है। लॉन्ग लास्टिंग तो ए वाली है, सॉरी जी वाली है, मगर इफेक्टिव की बात करें सबसे ज़्यादा इफेक्टिव कौन है, वो एम है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इसलिए हम इसे पहले बनाते हैं। ये वायरस, बैक्टीरिया या जो भी दूसरे हैं उन सबको ये, इसकी वजह क्या है मोर इफेक्टिव होने की, हाई वैलेंसी। ये मैक्सिमम जो एपिटोप होते हैं एंटीबॉडी के ऊपर, वो साइट जहाँ से एंटीबॉडी एंटीजन के ऊपर वो साइट जहाँ से एंटीबॉडी मतलब बाइंड करती है उन्हें एपिटोप बोलते हैं। तो हाई वैलेंसी का मतलब हुआ ये मैक्सिमम एपिटोप से बाइंड करती है। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात इसके बारे में, ये पेंटामर होती है, कोई पेंटामर नहीं होती है, ये पेंटामर होती है IgM. आप इसके बारे में सबको मिला के सेंटेंस, लार्जेस्ट भी है, मोस्ट अबंडेंट, ये एक नई बात इसके बारे में और आएगी, सबसे ज़्यादा मोस्ट अबंडेंट भी है। देखिए वो आपकी थी उसमें इन जनरल कि मतलब सीरम में 75%, मगर सबसे ज़्यादा जो होती है मोस्ट अबंडेंट वो एम होती है। First appear against bacterial infection, viral infection या फिर इनिशियल एक्सपोजर टू एंटीजन, जो हमने IgA में आपको पहली बात बताई थी वही बात है ये कि जो प्राइमरी रिस्पॉन्स में ये सबसे पहले आती है, और मोस्ट अबंडेंट, लार्जेस्ट और फर्स्ट अपीयर, ये तीन बातें इसके बारे में आपको ध्यान रखना है।
अब हम देख लेते हैं जो सेकेंडरी कह सकते हैं बड़ा कम, मगर इनका इंपॉर्टेंस बहुत है। जैसे IgA के बारे में क्वेश्चन एक आता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि पी के रिएक्शन का संबंध किस एंटीबॉडी से है इम्यूनोग्लोबुलिन, तो आपका आंसर होगा IgG से, ठीक है। इसे हम commonly swelling and redness reaction भी कहते हैं। इसका नाम एक और भी है, वो भी हम आपको बताएंगे। इसके अलावा जो ई होती है उसका एक फंक्शन और आपको बता देते हैं, ये आपका मास्ट सेल डिग्रेडेशन या मास्ट सेल डिग्रेडेशन का मतलब हुआ कि मास्ट सेल को डिग्रेड करती है और वो बहुत सारे नेचुरल किलर सबस्टेंस का फॉर्मेशन करती हैं। As a result of that बहुत सारे जो एंटीजन हमारी बॉडी में एंट्री कराएं वो उनकी डेथ के लिए, उनकी किलिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो कहने का मतलब ये वाली जो होती है वो मीडिएट करती है मास्ट सेल डिग्रेडेशन, मतलब उनका स्टिमुलेशन कि वो ऐसे सबस्टेंस का फॉर्मेशन करें जो आ, अंदर आई एंटीजन को बहुत ईजिली किल कर दें, ठीक है। एक जो हो गया। अच्छा, दोनों ये डी और ई होती हैं, मेम्ब्रेन बाउंड होती हैं। अच्छा, मेम्ब्रेन बाउंड की बात करें तो जो मैच्योर बी सेल की सरफेस पे बाइंड करने वाली जो एंटीबॉडी हैं वो यही दोनों हैं, डी और एम, ठीक है। अब डी की क्वालिटी क्या है, जो डी है वो अलॉन्ग विद एम के साथ major membrane bound antibody on the B cells, so its function is antigen recognition by B cell. B cell के द्वारा एंटीजन रिकग्निशन का काम होता है वो डी और एम करते हैं, ठीक है। अच्छा, लीस्ट अबंडेंट की बात करें तो दोनों बहुत ही कम मात्रा में होती हैं, डी और ई, ठीक है। तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट रखना है बी सेल एक्टिवेशन और मास्ट सेल डिग्रेनुलेशन जो ई का है, और बी सेल एक्टिवेशन आपका डी का है, और पी के रिएक्शन जो पॉइंट है वो IgE का है, ठीक है। अब इनकी जो टोटल परसेंटेज देखते हैं तो ये केवल टू परसेंट होती है टोटल एंटीबॉडी में, ठीक है। अब हम इनके साइज़ की बात कर लेते हैं। देखिए साइज़ केवल हम केवल चार की बात करेंगे, हमने जी की बात भी नहीं करी, इसे छोड़ दीजिए थोड़ी देर के लिए। सबसे स्मॉलेस्ट होती है ए और सबसे बड़ी होती है एम। केवल दो बातें ध्यान रखें, लार्जेस्ट कौन सी है एम और छोटी कौन सी है स्मॉलेस्ट आपकी ए, ठीक है। अच्छा, इनका साइज अगर बात करें तो वो 160 किलोग्राम डाल्टन की और IgM जो 970 किलो डाल्टन की है। अच्छा, बीच में जो ई है ये केवल मैमल्स में प्रेजेंट होती है, बाकी दूसरे लोगों में नहीं होती है। चलिए अब जो एक पॉइंट आती है इसका कि अबंडेंट या लीस्ट की बात, तो उसमें देखिए सबसे स्मॉलेस्ट इम्यूनोग्लोबुलिन तुमने बता दी है और सबसे बड़ी भी आपको बता दी एम है। अब कंसंट्रेशन देखिए छोटा बड़े का मतलब इससे नहीं है साइज़ का। अब इनकी परसेंटेज की IgM पाँच से दस परसेंट होती है और IgA दस परसेंट होती है। अब कंसंट्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करेंगे तो IgG जो होती है सबसे ज़्यादा होती है, जो मदर अपने बच्चे को प्रोवाइड करती है, कौन सी होती है जी, ये सेवेंटी परसेंट होती है, मोस्ट अबंडेंट, ठीक है, मोस्ट अबंडेंट। देखो यहाँ पे हमने एक बात शायद हमारे पे मिस्टेक हुई है, IgM में हमने मोस्ट अबंडेंट बताई थी आपको, ये पॉइंट आप थोड़ा सा देख लें, ये यहाँ से कट करें, ये थोड़ी सी मिस्टेक्स हो रही है। मोस्ट अबंडेंट कौन सी होती है, IgG होती है, ठीक है, IgG मोस्ट अबंडेंट। तो आप इसे सही करें इन चीज़ों को, most abundant IgG, smallest A और सबसे लार्जेस्ट एम, इस तरीके से याद कर लें। और जो ये मैमल्स में पाई जाती है लीस्ट होती है, बहुत ही पॉइंट जीरो फाइव परसेंट केवल होती है।
अच्छा, इसके बाद एक पॉइंट आता है इनकी शेप के बारे में गाइस। तो उसमें देखना है कि जो एंटीबॉडी के इस तरीके से होता है ना स्ट्रक्चर बाई शेप, तो ये तीन जो होती हैं लास्ट वाली अगर हम कहें, एक तो डी और ई और एक जी, ये तीनों बहुत ही यूजुअल स्ट्रक्चर होती है बाई शेप। अब जो एम आपने देखा गाइस वो पेंटामर होती है क्योंकि फेमस है पेंटामर के बारे में, और जो ए होती है वो मोस्टली आपकी डायमर, ट्राइमर, टेट्रामर के अलावा मोनोमर की फॉर्म में भी पाई जाती है। तो आपको ध्यान रखना है बे Ig M जो पेंटामर और ए जो है उसके बारे में डायमर, उसकी मल्टीपल फार्म है, डायमर भी है, मोनोमर भी, ट्राइमर भी और टेट्रामर। फिर से एक बार देखते हैं Ig M A के बारे में, देखिए है ना, ये आपका टेट्रामर और डायमर दोनों के फॉर्म में। तो गाइज इन्हें एक बार सही से देख लें तो क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बिल्कुल नहीं रहेंगे और क्वेश्चन यहाँ से हंड्रेड परसेंट आता है। तो इसी के साथ thank you very much guys.